बातों ही बातों में रोहित शर्मा ने इस बात को क्लियर कर दिया है, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे, वरना बहुत समस्या होने वाली है। देखो, रोहित शर्मा इस समय जिस तरह की कप्तानी कर रहे हैं ना, वो कप्तानी मैंने अपने कल के वीडियो में बोला था कि वो कप्तानी कम और एक बड़े भाई के रूप में जो आप मेंटरशिप करते हो ना अपने से अपने से छोटे भाइयों की और बहनों की, कुछ उस तरह की उनकी जो पूरी एक भूमिका है वो दिखाई दे रही है। और रोहित शर्मा ने बहुत हद तक क्लियर कर दिया कल के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भाई वही चीज, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे। दरअसल पिछले कुछ समय में इंडियन क्रिकेट में ये ट्रेंड बहुत ज्यादा देखने के लिए मिल रहा है कि व्हाइट बॉल क्रिकेट और स्पेशली टी ट्वेंटी को यहाँ पर ज्यादा तवज्जो दी जा रही है। उसके सामने रेड बॉल क्रिकेट को लोग इग्नोर कर रहे हैं, खासतौर पे वो खिलाड़ी जो कि थोड़ा बहुत नाम कमा चुके हैं क्रिकेट में, तो वो लोग सिर्फ आईपीएल पे ही फोकस करते हैं और इंडिया की जो TESTCRICKET होती है या जो डोमेस्टिक रेड बॉल क्रिकेट है उसको पूरी तरह से इग्नोर करते हैं। ये फियास्को भी पिछले कुछ दो टेस्ट मैचेस से बहुत ज्यादा चल रहा है, स्पेशली जब Ishan किशन का नाम निकलकर सामने आया कि भाई वो अपने स्टेट रणजी से नहीं खेल रहे हैं, जबकि इंडियन टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ ने उनको इस बात को लेकर क्लियर इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि आपको वहां जाकर खेलना है, बट स्टिल उस बंदे ने जाकर वहां नहीं खेला। तो यहाँ पर बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो थी वो क्रिएट हो रही थी प्लेयर्स को लेकर। लेकिन फिर एक एक करके दूसरे खिलाड़ियों के भी नाम सामने आया, दीपक चहर का आया, Shreyas Iyer का आया। Shreyas Iyer को जबकि एनसी की तरफ से क्लियर कर दिया गया था कि भाई इनको कोई इंजरी नहीं है, बट Shreyas Iyer बोले नहीं मुझे तो बैक की इंजरी है। हालांकि हार्दिक पांड्या डीवाई पाटिल का जो भी टी ट्वेंटी टूर्नामेंट शुरू हुआ है उसमें पहले मैच में अपीयर हुए और उम्मीद जताई जा रही है कि Ishan किशन भी आरबीआई की तरफ से मैच में खेलते हुए दिखाई देंगे। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि ये भी टी ट्वेंटी टूर्नामेंट है जिसकी हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर कोई TESTCRICKET की बात नहीं चल रही है। तो ऐसे में रोहित शर्मा का ये स्टेटमेंट निकल कर आना ऐसे समय पर जबकि ये मुद्दा बहुत ज्यादा गरमाया हुआ है, काफी कुछ चीजें बताता है कि इस समय ड्रेसिंग रूम में क्या चल रहा है, कप्तान के मन में क्या चल रहा है और टीम मैनेजमेंट का क्या सोचना है ऐसे में इन खिलाड़ियों को लेकर। दरअसल भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने इशारों इशारों में रणजी छोड़कर आईपीएल की तैयारी कर रहे खिलाड़ियों को सीधे तौर पर मैसेज दे दिया। सोमवार को रोहित ने बिना किसी का नाम लिए कहा कि मौका केवल उन्हीं को दिया जाएगा जो TESTCRICKET में सफलता की भूख दिखाएंगे। इंग्लैंड के खिलाफ रांची टेस्ट मैच जीतने के बाद इंडियन कैप्टन ने यंगस्टर्स को लेकर काफी हैप्पीनेस दिखाई, काफी खुशी बताई। उन्होंने कहा कि जिन लोगों में सफलता की भूख है अब हम उन्हीं को मौका देंगे, अगर जीत की भूख नहीं है तो ऐसे खिलाड़ियों को खिलाने का कोई मतलब नहीं है। उन्होंने कहा कि मैंने यहाँ टीम में कोई भी ऐसा खिलाड़ी नहीं देखा है जो भूखा ना हो। सभी लड़के जो यहाँ पर हैं और जो नहीं भी हैं वो सभी खेलना चाहते हैं, लेकिन TESTCRICKET में आपको बहुत कम मौके मिलते हैं, ये बात हम मानते हैं। अगर आप उन कम मिले मौकों का भी फायदा नहीं उठाते हो तो वो आपके हाथ से निकल जाएंगे। यहाँ पर आप केएस भरत का भी एग्जाम्पल देख सकते हैं, उनको काफी मौके मिले बट स्टिल वो अपने आप को प्रूव नहीं कर पाए। वहीं ध्रुव जुरैल को एक मौका मिला जब टीम को उनकी सख्त जरूरत थी, बंदे ने हाथ ऊपर किया और बोला कि ठीक है मैं समझता हूं यहाँ पर क्या कर सकते हैं।
इसके बाद ये सवाल पूछने पर कि क्या जो लीग क्रिकेट में अच्छा खासा पैसा मिलता है, इसके कारण यंगस्टर्स के बीच में क्या टेस्ट क्रिकेट खेलने की जो एक चाहत है, ललक है, वो कम होती जा रही है। इसके ऊपर रोहित शर्मा ने कहा कि टेस्ट क्रिकेट सबसे कठिन फॉर्मेट है। अगर आप इस फॉर्मेट में एक्सेलेंस और सक्सेस हासिल करना चाहते हैं तो आपको भूख दिखानी पड़ेगी। भारतीय टीम ने अंग्रेजों को दरअसल पांच विकेट से हराकर पांच मैचों की सीरीज में तीन एक की वो बढ़त हासिल कर ली है जिसमें कि अब वो हार नहीं सकते। इस जीत में ध्रुव जुरेल, जायसवाल और आकाशदीप जैसे नए खिलाड़ियों ने सबसे बड़ी बात ऐसी भूमिका निभाई जिसको कि देखकर ही मजा आ गया। दरअसल रोहित शर्मा ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफी इंटरेस्टिंग बातें और भी कही, जैसे कि उन्होंने कहा कि आईपीएल हमारे लिए अच्छा है लेकिन टेस्ट क्रिकेट सबसे कठिन फॉर्मेट है। रोहित ने आईपीएल के ऊपर ये जो स्टेटमेंट दिया है ना, ये स्टेटमेंट काफी मायनों में बताता है कि टीम मैनेजमेंट इस समय क्यों खिलाड़ियों के ऊपर इतनी नकेल कसने के पीछे पड़ा हुआ है। दरअसल रोहित ने कहा कि आईपीएल हमारे लिए बहुत अच्छा फॉर्मेट है लेकिन टेस्ट क्रिकेट सबसे ज्यादा टफेस्ट है और इसमें एक्सेलेंस हासिल करना टफ होता है। आपको जीतने के लिए बहुत मेहनत करनी होती है। पिछली तीन जीत आपको लगा होगा कि हमने हासिल करी है, पर यह आसान तो थी नहीं। बॉलर्स को लंबे स्पेल करने पड़े, बैट्समैन को क्रीज पर काफी मेहनत करनी पड़ी। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब आप घर में जीतते हो तब आपको इतनी ज्यादा तारीफें नहीं मिलती, बोला जाता है अरे इंडिया तो घर में जीती जाता है, लेकिन मेहनत तो उसके लिए भी करनी पड़ती। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि भूख को लेकर जो बातें उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि साफ तौर पर खिलाड़ी को देखकर पता चल जाता है कि किसको भूख नहीं है और किन लोगों को यहाँ पर रहना नहीं, ये पता चलता है। जिन लोगों को भूख है वो टफ कंडीशंस में खेलते हैं, उन लोगों को प्रायोरिटी भी दी जाएगी। ये बहुत सिंपल सी बात है और ये सभी को ध्यान में रखनी पड़ेगी। वहीं उन्होंने जो खुले दिमाग से ओपन माइंड रखते हुए जो यंगस्टर्स खेलने के लिए उनकी भी तारीफ करी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को खुद से लेने के लिए और जब दी गई तो उसको निभाने के लिए भी रोहित ने उनकी तारीफ करी। खास तौर पर दो दोहरे शतक जमा चुके जायसवाल और चौथे टेस्ट की दोनों पारियों में शानदार खेल दिखाने वाले और जीत की भूमिका में अच्छी भूमिका निभाने वाले जुरेल को लेकर भी उन्होंने बात कही। कप्तान ने कहा कि हमारे खेल की शैली को अपनाने के लिए ये लोग खुले दिमाग के साथ आए हैं और जिम्मेदारी निभाने को तैयार भी हैं। हमें अपनी टीम में ऐसे ही लड़कों की जरूरत है, टीम को खुद पर तरजीह देने वाले खिलाड़ी। इनमें से कई खिलाड़ी काफी यंग हैं और आप डेफिनेटली उन्हें अगले पांच से दस सालों में इस फॉर्मेट में रेगुलरली आप खेलते हुए देखोगे। रोहित का यह रिएक्शन bcci के उस आदेश के ठीक बाद में आया है जिसमें ईशान किशन और Shreyas Iyer जैसे खिलाड़ियों को रणजी ट्रॉफी खेलने के लिए कहा गया था, लेकिन इन दोनों ने बोर्ड के आदेश को नजरअंदाज कर दिया। दोनों ही प्लेयर्स ने रणजी ट्रॉफी में हिस्सा नहीं लिया। 25 साल के ईशान अपनी स्टेट टीम छोड़कर आईपीएल की तैयारी करते नजर आए गुजरात में। मुंबई इंडियंस के कप्तान हार्दिक पांड्या और उनके भाई कृणाल के साथ में बड़ौदा में ट्रेनिंग करते हुए दिखाई दे रहे थे। खैर, रोहित के स्टेटमेंट ने काफी हद तक चीजें क्लियर कर दी। क्या लगता है आपको, कौन हो सकते हैं वो खिलाड़ी जो कि टेस्ट क्रिकेट के लिए भूख नहीं रखते हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।